यह तो दोस्तो इंडिया के अंदर ऐसे बहुत से मिलियनर, मुलियनर और बिलियनर पीवल मजूद हैं जिनके बारे में हम जानते हैं उनकी लाइश्टायल, उनके कार कलेक्शन और उनके बिजनसीज और पॉपलेटी के बारे में जानते हैं बट इनके अलावा भी दोस्तो बहुत से रिच परसन है, जो कि मीडिया के सामने कभी खुल के आए ही नहीं जिनके अमारे में लोगों को पता ही नहीं है, बट दोस्तो इक्चली में बहुत सी लगजिरी लाइफ जीते हैं काफी अच्छी खासी expensive car collection भी इनके पास होती है, तो दोस्तो इनी में से एक परसन के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक businessman के car collection के बारे में जो कि इंडिया में मौजूद है जो को इस टार्ट करने से पहले दोस्तो अगर आपको वीडियो थोड़ी से भी पसंद आती है तो प्ली दोस्तो अपने वीडियो को लाइक और अपने चैनल को सब्सक्राइब जूर कर दें पहले बात करते हैं अनीश गुपता के वायोग्राफी के बारे में तो दोस्तो यह एक यह इंडियर entrepreneur है जो कि दिल्ली में रहते हैं दोस्तो यह एक AUX event के founder है जो की hotel और event management की agency है और इनके साथ ही यह एक investor भी है दोस्तो इनके पास तक्रीबन 25 क्रोट रूपीज के car collection है तो अब बात करते हैं इनके total car collection के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं नमबर 10 पे आने वाले car के बारे में जिसका नाम है Jeep Compass दोस्तो इसमें 2.0 लिटर का engine देखने को मिलता है जो कि 167 BHP का power और 350NM का talk generate करता है इंडिया के अंदर दोस्तो इस car की on-road price है 32,00,000 रूपीज तो नमबर 9 पे आता है Kia Carnival दोस्तो इसमें 3.6 लिटर का V6 engine देखने को मिलता है जो कि 197 BHP का power और 440NM का talk generate करता है Kia की तरब से आने वाली एक luxury van है जिसकी on-road price इंडिया के अंदर 41,00,000 रूपीज है तो अब बात करते हैं नमबर 8 पे आने वाले car के बारे में जिसका नाम है BMW M2 manual दोस्तो इनके पास grey color की BMW M2 है जिसके अंदर 3.0 लिटर का twin turbo engine देखने को मिलता है जो कि 450 BHP का power और 550NM का talk generate करता है कार की इंडिया के अंदर on-road price है 1.4 करोड रूपीज की तो अब बात करते हैं नमबर 7 पे आने वाले car के बारे में ये भी एक BMW की तरब से आने वाले car है जिसका नाम है BMW M4 competition दोस्तो इसमें 3.0 लिटर का twin turbo engine देखने को मिलता है जो कि 500 HP और 650NM का talk generate करता है इंडिया के अंदर दोस्तो इसकी on-road price है 1.5 करोड की आप बात करते हैं नमबर 6 पे आने वाले car के बारे में जिसका नाम है Mercedes S-Class जिसमें दोस्तो 3.0 लिटर का engine देखने को मिलता है जो कि 280 BHP का power और 600NM का talk generate करत है दोस्तो इसकी on-road price है इंडिया के अंदर 1.7 करोड रूपीज बात करते हैं नमबर 5 पे आने वाले car के बारे में दोस्तो इनके car collection में Range Rover भी शामिला है दोस्तो इनके Range Rover का नाम है Range Rover Walk जिसमें की 3.0 लिटर का engine देखने को मिलता है जो कि 340 HP का power और 550 NM का talk generate करता है दोस्तो इंडिया के अंदर इस car की price है 2.4 करोड रूपीज बात करते है नमबर 4 पे आने वाले car के बारे में जिसका नाम है Audi R8 V10 Plus दोस्तो इनके पास एक Red Audi R8 है इनके पास Red Color की Audi R8 है जिसमें की 5.2 लिटर का V10 engine देखने को मिलता है जो कि 600 HP और 560 NM का talk generate करता है दोस्तो इस car की on- प्राइज इंडिया के अंदर है 2.8 करोड रूपीज बात करते है नमबर 3 पे आने वाले car के बारे में जिसका नाम है Mercedes Mavic S580 जिसमें की 4.0 लिटर का V8 engine देखने को मिलता है जो कि 496 HP और 700 NM का talk generate करता है दोस्तो इसकी on-road प्राइज इंडिया के अंदर 3.10 करोड लिटर का V12 engine देखने को मिलता है दोस्तो ये कार 660 HP और 760 NM का talk generate करता है इस कार के इंडिया के अंदर on-road price है 4.40 करोड रूपीज अब बात करते हैं नमबर 1 पे आने वाले car के बारे में दोस्तो नमबर 1 पे दो कार हैं जो कि काफी ज़्यदा expensive है पहले बात करते हैं Range Rover Autobiography की बारे में जिसका की long wheelbase version इनके पास मौजूद है दोस्तो इसमें 4.4 liter का V8 engine देखने को मिलता है जो कि 350 horsepower और 700 NM का talk generate करता है इस कार की on-road price इंडिया के अंदर 4 क्रोड रूपीज है इसके लावा दोस्तो इनके पास एक Bentley Continental GT है जिसमें की 5.9 liter का engine देखने को मिलता है जो क 2626 BHP का power और 820 NM का talk generate करता है दोस्तो इस कार की on-road price इंडिया के अंदर 5.5 से लेके 6.5 क्रोड रूपीज तक है दोस्तो ये थी हमारी आज की वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो फिरी दोस्तो अपने वीडियो को लाइक और अपने चैनल को जूता दें